इंडियन प्रीमियर लीग में तो आप सभी ने देख ही लिया होगा कि हमने बोला था कि मार्केट में कोई विन नहीं करने वाला है, केवल Saga Flashback और हमारे मेंबर्स विन करेंगे। मैं आपको बता दूं कि इंडियन प्रीमियर लीग में टोटल 68 मैचेज में हमने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया है आउट ऑफ 73 मैचेज। एक मैच रेन की वजह से अबेंडेंड हो गया था, चेन्नई और लखनऊ वाला आप सभी को याद होगा। तो 72 मैचेज में 68 मैचेज हमने क्लीन स्वीप किए हैं, चार मैच हमारा इन्वेस्टमेंट रिटर्न आया था। और जो 68 मैचेज हमने क्लीन स्वीप किए हैं, पहली इनिंग में ही हमने क्लीन स्वीप कर लिए हैं। तो इस तरीके की विनिंग केवल आपको हम ही करा सकते हैं, Saga Flashback और हमारे मेंबर्स ही कर सकते हैं। अब जो है स्टार्ट हो चुका है Vitality blast T20, जिसको t20 blast भी कहा जाता था। तो इसमें आपको एक बार फिर से हमारी बड़ी विनिंग देखने को मिलेगी। धीरे धीरे हम इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज करेंगे। कल भी आपने हमारी बड़ी विनिंग देखी इस सीरीज में। आज चूँकि कोई मैच ज़्यादा थे नहीं तो हम लोग अपने काम में ही व्यस्त थे। और इमरात से डी टेन में हमने इन्वेस्टमेंट किया, अच्छा प्रॉफिट कमाया, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हमने किया नहीं। टेलीग्राम पे विनिंग जाके आप देख सकते हो। Vitality blast का आज एकमात्र मैच है। विमेन वाला जो Vitality blast का है वो हमने ऑलरेडी अल्ट्रा क्लीन स्वीप कर लिया है, उसमें भी हमने इन्वेस्टमेंट किया था, वो भी आसानी से हमने विन कर लिया है। अभी यहाँ पे इस मैच की बात करते हैं, LANCASHIRE NOTTINGHAMSHIRE के बीच में मैच होने वाला है। ये होगा ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर में, जहाँ पे आठ इंटरनेशनल मैच हुए हैं, छः बैटिंग सेकंड ने विन किए हैं, दो बैटिंग फर्स्ट ने विन किए हैं। एक सौ चौंसठ एवरेज स्कोर, एक सौ चौरानवे हाईएस्ट पाकिस्तान का है और न्यूजीलैंड का लोएस्ट एक सौ तेईस है। डोमेस्टिक यहाँ पे आप यहाँ पे स्कोरिंग पैटर्न देख लेना, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है। 54 मैचेज खेले गए हैं डोमेस्टिक, जिसमें से कि फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने तीस जीते हैं, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 21 मैचेज जीते हुए हैं। तो इंटरनेशनल में तो सेकंड बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज था, लेकिन यहाँ पे फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने ज़्यादा मैचेज जीते हैं, लेकिन इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है। 164 पहले इनिंग का एवरेज स्कोर है, 231 यहाँ पे हाईएस्ट बना है, तिरपन यहाँ पे लोएस्ट है। आठ बार 190 प्लस बना है, 150 के नीचे 16 बार बना है, यानी बहुत ज़्यादा स्कोर यहाँ पे रेगुलरली नहीं बनते हैं, बनते हैं लेकिन रेगुलरली यहाँ नहीं बनते हैं। वैसे बने तो यहाँ पे 231 भी हैं, बट यहाँ पे एवरेज स्कोर बहुत ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट मैच हुआ था लेसेस्टर शायर निन्यानवे पे ऑल आउट हुई हो गई थी और LANCASHIRE ने मात्र 11 ओवर तीन बॉल में चेस कर लिया था। दस विकेट पेसर और दो विकेट स्पिनर ने लिया था। आगे चलते हैं, 161 बनाया था एसेक्स की टीम ने, LANCASHIRE की टीम ने इसको भी चेस कर लिया था मात्र 15 ओवर चार बॉल में। यानी सेकंड इनिंग में LANCASHIRE का होम ग्राउंड है, ये लगातार चेस करके जीत रही है। यहाँ देखोगे तीन विकेट पेसर चार विकेट स्पिनर। एक सौ अड़सठ बनाया वॉर की टीम ने, LANCASHIRE ने इसको भी चेस कर लिया। उन्नीस ओवर तीन बॉल लग गए चेस करने में, आठ विकेट पेसर छः विकेट स्पिनर। एक सौ तिरपन बनाया नॉर की टीम ने, LANCASHIRE ने इसको भी चेस कर लिया। आठ विकेट पेसर पाँच विकेट स्पिनर, यानी केवल पेसर को ही विकेट नहीं मिल रहे हैं, स्पिनर को भी मिल रहे हैं। जैसे कल आपने पार्किंसन को विकेट लेते हुए देखा था, जो मैच हमने कवर किया था, उसमें भी अल्ट्रा क्लीन स्वीप हमने किया था।
यहाँ पे अगर बात की जाए लिविंगस्टन का काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, दस मैच में तीन सौ अड़तीस रन है, चौरानवे हाईएस्ट और बॉलिंग भी करा रहे हैं इसलिए विकेट मिल सकता है, नौ विकेट लिया है। पार्किंसन का नाम आ गया है यहाँ पे, बारह मैच में उन्नीस विकेट है। एलेक्स हेल्स ने LANCASHIRE के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, पाँच मैच में दो सौ रन, एक सौ एक हाईएस्ट है। टॉम हार्टले ने NOTTINGHAMSHIRE के अगेंस्ट चार मैच में सात विकेट लिए हैं, ल्यूक वुड ने चार मैच में नौ विकेट लिए हैं, डकेट को तीन बार आउट किया है टॉम हार्टले ने चौदह बॉल में। स्टीवन क्रॉफ्ट को जैक बॉल ने पंद्रह बॉल में तीन बार आउट आउट किया है। यहाँ पे उसी के बारे में लिखा हुआ है, बाकी यहाँ पे और भी मिसलेनियस प्लेयर्स बैटल है वो आप देख लेना। ग्रैंड लीग के लिए ये प्लेयर्स बैटल हेल्प करेगी क्योंकि इसको देख करके हम टीम नहीं बनाते हैं। आप बना सकते हो अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हो, स्मॉल लीग में इसको देख करके टीम नहीं बनाई जाती है। जैसे आप सभी को पता है कि मोहम्मद सामी ने बहुत सारे ऐसे टॉप ऑर्डर के बैट्समैन को आउट किया है जो कि बड़े-बड़े बैट्समैन हैं, तो क्या हम उनको नहीं ले टीम में? जॉस बटलर को राशिद खान ने आउट किया हुआ है बहुत बार, भुवनेश्वर कुमार ने आउट किया हुआ है, तो क्या उनको हम टीम में नहीं लेंगे? तो स्मॉल लीग की टीम इस तरीके से नहीं बनाई जाती है प्लेयर्स बैटल को देख करके। हाँ, लेकिन ग्रैंड लीग में आप ये सभी थॉट लेकर के बना सकते हो। दोनों टीम के बीच में जो लास्ट हेड टू हेड मुकाबला हुआ था, यहाँ भी LANCASHIRE ने बाजी मारी थी। अपने वेन्यू पे तो ये जीतते ही हैं चेस करके, इनको भी इन्होंने हरा दिया। 179 बनाया था, एक सौ इक्यासी बना दिया। समित पटेल ने 45 रन एक विकेट, डकेट ने 29 रन, एलेक्स हेल्स ने 22 रन, डेन पैटरसन जो कि साउथ अफ्रीका के शानदार पेसर हैं दो विकेट, ल्यूक फ्लेचर ने एक विकेट लिया। स्टीवन क्रॉफ्ट बहुत अच्छी फॉर्म में और यहाँ हेड टू हेड में भी अच्छा किया, 61, डेन विलास 55 रन, 24 रन कैथन जेनिंग्स ने बनाया, टॉम हार्टले दो विकेट, बाकी इन सभी ने एक एक विकेट लिए थे। एक और मैच देख लेते हैं, यहाँ पे क्या हुआ था। यहाँ पे 178 बनाया था LANCASHIRE ने और NOTTINGHAMSHIRE को इक्यानवे पे ही ऑल आउट कर दिया। यानी पहले बैटिंग करके तो ये जीतते ही हैं, सेकंड बैटिंग करके और सेकंड बैटिंग करके तो ये जीतते ही हैं, फर्स्ट बैटिंग करके इन्होंने और भी आसानी से जीत हासिल कर ली। इनकी बॉलिंग भी स्ट्रॉन्ग है। जेनिंग ने फिर से अच्छा परफॉर्मेंस किया, लिविंगस्टोन ने ऑलराउंड परफॉर्मेंस किया, डेन विलास हैं, स्टीवन क्रॉफ्ट हैं, ग्लीसन है, हार्टले हैं, इन दोनों ने दो दो विकेट लिए, बाकी इन दोनों ने एक एक विकेट लिए। ल्यूक फ्लेचर ने दो विकेट भी लिए, ट्वेंटी वन रन भी बनाया। एलेक्स हेल्स हैं, डेन पैटरसन है, जैक बॉल है, इन दोनों ने दो दो विकेट लिए, समित पटेल ने एक विकेट। यहाँ पे चेस नहीं कर पाई LANCASHIRE की टीम, लगातार दो मैच लास्ट के जीते, फिर यहाँ पे मात्र सात रन से हार गई। यहाँ एलेक्स हेल्स का फिर से नाम आया, एक सौ एक रन बनाया, स्टीवन मुलानी ने पच्चीस रन बनाया, कार्टर ने तीन विकेट, बाकी इन तीनों को एक एक विकेट मिला था। स्टीवन क्रॉफ्ट का फिर से नाम आया, 41 रन एक विकेट, ल्यूक वुड तैंतीस रन, साकिब महमूद जो लास्ट मैच में हमारे वाइस कैप्टन थे दो विकेट, बाकी इन दोनों ने एक एक विकेट लिए। NOTTINGHAMSHIRE ने एक सौ बहत्तर बनाया और यहाँ पे टाई हो गया।
टॉम मुर्स ने अड़तालीस बनाया था, डकेट ने अच्छा परफॉर्मेंस किया, एलेक्स हेल्स ने अच्छा किया, बाकी तीनों ने एक एक विकेट लिए, पटेल, मुलानी और बॉल ने। कैथन जेनिंग का फिर से नाम आया, अट्ठासी रन, लैम्ब है, तीन विकेट, लास्ट मैच नहीं खेले थे लैम्ब, लेकिन अच्छे प्लेयर हैं। टॉम हार्टले, ल्यूक वुड, क्रॉफ्ट और पार्किंसन। तो यहाँ पे देख सकते हो ज़्यादातर मैचेज में LANCASHIRE ही हावी पड़ी है और जो एक मैच हारा भी है वो भी लगभग चेस कर लिया था, सात रन से हारा था। तो LANCASHIRE की टीम स्ट्रांग है, ये तो आपको सवाल का उत्तर मिल ही गया होगा। इस सीजन क्या हुआ है, LANCASHIRE की बात की जाए तो दो मैच खेला है, दोनों मैच जीत करके आ रही है। NOTTINGHAMSHIRE ने एक मैच खेला है और ये जीत के आ रही है, दोनों ही टीम अच्छा कर रही है। बात कर लेते हैं यहाँ पे प्लेइंग एलेवन की। तो यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे LANCASHIRE की, जो कि दोनों मैच जीत के आ रही है। इनकी खासियत है इनकी बैटिंग प्लस बॉलिंग, इनके पास हर वो चीज़ है जो एक मैच विनर टीम के पास होना चाहिए, जैसे कि आईपीएल में गुजरात टाइटंस के पास है। यहाँ पे अगर बात की जाए, ल्यूक वेल्स ने पहले मैच में 66 बनाया, लास्ट मैच में फ्लॉप रहे, लेकिन एक ओवर बॉलिंग की थी बट जनरली नहीं कराते हैं। फिलिप सॉल्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, भले इन्होंने बहुत अच्छा स्कोर नहीं बनाया है लेकिन शुरुआत अच्छी देते हैं, विकेट कीपिंग से पॉइंट देंगे। स्टीवन क्रॉफ्ट अच्छी फॉर्म में आ गए हैं, 46 बनाया था, बहुत ही लो टारगेट को चेस कर रहे थे उस केस में। डेरी मिचेल बॉलिंग बैटिंग दोनों से परफॉर्मेंस करेंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे। इस वाले मैच में इन्होंने विकेट नहीं मिला था, चार ओवर किया था और थर्टी वन रन बनाया था। लिविंगस्टन लास्ट मैच खेले थे, यहाँ पे इनकी बैटिंग नहीं आई थी और कुछ खास इन्होंने किया नहीं था। कॉलिन डी ग्रैंड होमे ने पहले मैच में तो बॉलिंग नहीं कराई, लेकिन लास्ट मैच में चार ओवर बॉलिंग करा के दो विकेट ले गए। तो ये थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेड चीज़ें होती हैं, इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करना। टॉम हार्टले लास्ट मैच में इनको बॉलिंग नहीं दी गई। इसके अलावा यहाँ पे इसके पहले वाले में दो ओवर में एक विकेट था। ल्यूक वुड तीन तीन विकेट दोनों मैच में लेके आ रहे हैं। साकिब महमूद पहला मैच नहीं खेले थे, दूसरे में तीन विकेट लिया। लास्ट मैच में ये हमारे कैप्टन थे, ये हमारे वाइस कैप्टन थे। लास्ट हमने वीडियो पोस्ट किया है तो उसमें हमारे लाइव विनिंग प्रूफ को आप देख सकते हो, हमने दिखाया है वहाँ पे। मैट पार्किंसन ने चार ओवर में एक विकेट लिया। इसके अलावा डैनियल लैम लास्ट मैच नहीं खेले थे, अदरवाइज अच्छे बॉलर हैं। कुछ बेंच पे प्लेयर है, डैन विलास का भी नाम आया था हेड टू हेड मुकाबले में। एंड कुछ और अच्छे प्लेयर हैं, ग्लीसन खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बटलर अगर आते हैं तो फॉर्म में उतने अच्छे नहीं थे आईपीएल में, लास्ट दो मैच में जीरो पे आउट हुए थे, लेकिन खेलेंगे तो लेना ही है आपको। एंड इसके बाद यहाँ पे चलते हैं NOTTINGHAMSHIRE की तरफ। एलेक्स हेल्स इंपॉर्टेंट रहेंगे, लास्ट मैच में बारह पे ही आउट हुए थे, वैसे इंपॉर्टेंट है। जो क्लार्क हैं sixty eight, fifty four, twenty two अच्छी फॉर्म में है। कॉलिन मुनरो एक शानदार प्लेयर है, लेना चाहिए आपको। आ, मैट की अगर मैं बात करूँ तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना, कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। टॉम मूर्स एक आ, मैं कह सकता हूँ कि शानदार प्लेयर है और टी ट्वेंटी क्रिकेट खेलते हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में, द हंड्रेड्स खेलते हैं, तो अच्छा इनके पास एक्सपीरियंस है। बट हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में और भी प्लेयर हैं तो उनको हम लेंगे।
स्टीवन मुलानी बहुत शानदार प्लेयर है, लास्ट मैच में उतना मौका नहीं मिला था। एल जेम्स हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई करना कुछ खास नहीं है। समित पटेल इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आठवें नंबर पे लिखा है लेकिन चौथे पाँचवें नंबर पे बैटिंग करने आ जाते हैं, चार ओवर बॉलिंग कराते हैं और शानदार स्पिनर है, left arm orthodox. Shaheen Afridi Pakistan के स्टार प्लेयर हैं, आपको लेना है इनको, विकेट टेकिंग बॉलर है। और मैथ्यू कार्टर भी इंपॉर्टेंट है। बेंच पे कुछ प्लेयर हैं, अगर जैक बॉल खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, बाकी यहाँ पे कोई खास प्लेयर नहीं दिख रहा है। ल्यूक फ्लेचर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। डैन पैटरसन ठीक ठाक है साउथ अफ्रीका के प्लेयर, बट उतने विकेट्स कई बार नहीं ले पाते हैं। अब आते हैं ड्रीम इलेवन टीम की तरफ। अब बात करते हैं ड्रीम इलेवन टीम की, तो यहाँ पे मैंने दोनों विकेट कीपर को लिया है, क्लार्क और फिलिप सॉल्ट दोनों इंपॉर्टेंट है। जॉस बटलर अगर खेलते हैं तो ले लेना अपनी टीम में, इसमें कुछ भी सोचने की बात नहीं है। टॉम मूर्स के बारे में मैंने आपको बताया, बैटिंग थोड़ी नीचे आती है बट प्लेयर अच्छे हैं। हेड टू हेड में एक जगह इनका भी नाम आया था। लिविंगस्टन की बात की जाए इंपॉर्टेंट है, एलेक्स हेल्स है, कॉलिन मुनरो है। यहाँ पे स्टीवन क्रॉफ्ट और ल्यूक वेल्स को मैंने नहीं लिया है because her match में ये चलेंगे नहीं। स्टीवन क्रॉफ्ट ज़्यादा अच्छी फॉर्म में, ल्यूक वेल वेल्स ने भी पहले मैच में हाफ सेंचुरी मारी थी, लास्ट मैच में एक विकेट एक ओवर भी किया था, विकेट नहीं मिला था, आप इनको भी ले सकते हो। डैरी मिचेल, समित पटेल और मुलानी को लिया है मैंने। ग्रैंड होमे को लास्ट मैच में चार ओवर दिया गया था, लेकिन पहले ओवर में अगर ज़्यादा रन दे देंगे तो फिर इनको बॉलिंग नहीं दी जाएगी और बैटिंग नीचे आती है। वैसे प्लेयर बहुत अच्छे हैं और अच्छी फॉर्म में है। शाहीन शाह अफरीदी, ल्यूक वुड और साकिब महमूद को मैंने लिया है। यहाँ पे पार्किंसन एक स्पिनर है, इनका एक ऑप्शन आपके पास है। एंड जैक बॉल, ग्लीसन ये खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। टॉम हार्टले को लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं दी गई थी बट प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, तो ये सभी ऑप्शन हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो यहाँ पे बैटिंग पिच होती है जनरली। अगर मैं देखूँ यहाँ पे इंग्लैंड में ओल्ड ट्रैफर्ड का मैदान है, एवरेज स्कोर तो एक सौ पैंसठ के आसपास है, लेकिन दो सौ इकतीस भी यहाँ पे हाईएस्ट बना है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा या तो आप डैरी मिचेल को बनाओ, जो कि बॉलिंग भी दो तीन ओवर करा सकते हैं, पहले मैच में चार कराया था, सेकंड मैच में कॉलिन डी ग्रैंड होमे को बॉलिंग दे दी गई थी इसलिए इनका ओवर कट गया था, तो ये एक सेफ़ ऑप्शन है। समित पटेल एक सेफ़ ऑप्शन है, तीन ओवर बॉलिंग कराई थी, बैटिंग भी अच्छी करते हैं। स्टीवन मुलानी भी सेफ़ ऑप्शन है, बॉलिंग काफ़ी अच्छी कर लेते हैं और बैटिंग भी काफ़ी अच्छी कर लेते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पे थोड़ा आपको रिस्क लेना है तो यहाँ पे Shaheen Shah Afridi wicket taking bowler है, चार ओवर कंफर्म है, ल्यूक वुड का कंफर्म है, साकिब महमूद का कंफर्म है। दो विकेट भी अगर इनमें से तीनों को मिल जाएगा तो आपने कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया है तो पॉइंट आपको देखे जाएंगे। लेकिन अगर आप किसी बैट्समैन को बनाते हो, चार पाँच रन दस पंद्रह रन बना के आउट होंगे तो फिर आपको फिर कहीं से पॉइंट नहीं देने वाले हैं। लेकिन एक सेफ़ रहता है कि विकेट कीपर को आप बना सकते हो, लेकिन विकेट कीपिंग करेगा कौन ये आपको देखना होगा, किस टीम में कौन कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप चॉइस आप ले सकते हो। लिविंग स्टोन बड़े प्लेयर हैं, बॉलिंग भी करा सकते हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी ये दोनों वर्ल्ड क्लास प्लेयर हैं, इनके बारे में क्या ही बताया जाए। मैंने लगभग सारी बातें आपको गाइड कर दी हैं, बाकी आपका जो भी डिसीजन है हम अपने मेंबर्स को टीम प्रोवाइड करेंगे। टॉस के बाद न्यूज़ के बेसिस पे काम किया जाता है, जिसके लिए हम लाखों रुपए पेमेंट करते हैं, इसलिए हमारे मेंबरशिप का चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा है।
ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, यहाँ पे पेड मेंबरशिप अवेलेबल है, nine one four zero two double three four seven four. हमारे पास t20 blast man का पैकेज है, t20 blast women का पैकेज है, और इसके अलावा एक कंबाइंड पैकेज है इन तीनों का, इन दोनों का मिला करके। तो आप तीनों में से कोई भी पैकेज ले सकते हो। अगर आपका बजट है तभी लेना, नहीं बजट है तो प्रिडिक्शन के वीडियो आ रहे हैं, वो देख करके लो इन्वेस्टमेंट करो। अगर बहुत ही कम पैसा आपके पास है तो फैंटेसी गेम आपके लिए नहीं बना है, उससे जितना दूर रहोगे उतना आपके लिए बेटर है। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट एंड दोस्त Ankur signing out, bye bye.